काशिपूर के कुंडा थाना पुलिस को उस वक्ध सफलता हाथ लगी जब पुलिस ने मुख्विर की सूचना पर तीन आरोपियों को गोवंज की मास की तसक्री के आरोप में गिरफ्तार कर लिया जबकि दो आरोपी पुलिस को देखकर मोके से फरार हो गए, पुलिस ने पकड़े कई तीनो आरोपीयों को नियायले भेज दिया है। बता दे कि कुंडा थानव पुलिस को मुख्वीर से सूचना मिली, कि काशिपूर के ग्राम सरवर खेड़ा में गोवंशिये के माज की तजकरी की जा रही है। करने के निये पुलिस दविस दे रही है। वही पुलिस ने आरोपियों के खिलाफ गोवर्श अधिनियम साहित विबिन धाराओं में मुकदमा दर्चकर नियायले भेज दिया है। कि आज रात्री में में से इस्पेक्टर विजन दर्कुमार एसो साथ में रात्री चेकिंग में थे रात्री गस्त चेकिंग में। मुकबिर ने सुचना देख कि ग्राम सवर खेड़ा में आमके बगीचे के पास में कुछ लोग एक कमरे के अंदर बोकुर्शी कर रहे हैं। इस सोचना पर हमने मुकबिर को साथ लिया उसके बैतायवे पते पर गए और वहां पर एकदम दविश दे करके तीन लोगों को मौकर पर ही ग्रफतार कर लिया और दो लोग वहां से धरा रोगों। इन के पास से धाइकोंटल गाये का मेट मिला है और गाये काटने के उपकरन जिन में साथ जूरी है एक पाटल है और एक सुट तीन पन्नी है और तीन लोग मौकर पर ही ग्रफतार कर लिया और जो दो वेक्ति भागे हैं उनका नाम परकास्म आया है उनमें से एक नहीं है औ जानते भी हैं यह सभी थाकुट द्वारा के हैं इसके लिए रात में ही मौके पर जो पसुट चिकत्सा धिकारी हैं वो गुलाए गये थे उनके द्वारा भी बताया गया कि गाया का मीथ है फिर भी इसके कंफर्मेशन के लिए जो डूक्टर द्वारा इसके सेंपल ले पता है यहारा इसके सेंपल में हो।